LinkedIn ads के एक और अमेजिंग वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको सिखाएंगे कैसे लिंक्डइन में आप spotlightads चला सकते हो। ये spotlightads क्या हैं, कहां पर शो होते हैं, क्या इनका फायदा है, और प्रैक्टिकली हमने स्टेप बाय स्टेप साथ में ये भी सिखाया कैसे आप इसको क्रिएट करोगे, हर एक चीज बताई है। तो दोस्तों अगर आप spotlightads का यूज करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है, एंड तक देखिएगा। और लिंक्डइन का पूरा कोर्स आप हमारे चैनल से सीख सकते हो, ऑर्गेनिक भी पेड भी। साथ के साथ 50 से ज़्यादा डिजिटल टेक्निकल कोर्सेज में तो कुछ भी सीख सकते हो, जो भी आपको सीखना है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। आगे आने वाले टाइम में बहुत सारे अमेजिंग कोर्सेज लेकर आ रहे हैं, तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपसे कुछ मिस ना हो। चलते हैं और सीखते हैं। Digital marketing services, training, consultancy के लिए दिए हुए नंबर पर Call कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज LinkedIn ads में हम सीखेंगे कि spotlightads क्या होते हैं और कैसे हम क्रिएट कर सकते हैं spotlightads को। जैसे कि इसका एक सैंपल हम पहले देख लेते हैं। यहाँ पर आप, जैसे अभी मैं अपने लिंक्डइन अकाउंट में हूँ, यहाँ पर आप एक ऐड देख रहे हो। यहाँ पर कोई कंपनी है एरामेको, ये मेरे को ऐड दिखा रही है और यहाँ पर देखो मेरी फोटो भी दिख रही है। ये पर्सनलाइज्ड एड्स होते हैं जहाँ पर इंडिविजुअल जो इसका भी वो अकाउंट है उसको ये लगेगा कि ये उसको स्पेसिफिकली फोकस करके वो कंपनी ऐड दिखा रही है। तो ये ऐड में उन्होंने मुझे बोला है, हितेश अगर आप अपना करियर ग्रो करना चाहते हो तो आप फॉलो करो। तो बेसिकली it is ये फॉलोवर बढ़ाने के लिए स्पॉटलाइट ऐड चला रहे हैं। मगर ये जॉब अप्लाई करने, अब मान लो कोई कंपनी होती है जिसको हायरिंग करनी है और मेरे प्रोफाइल में मार्केटिंग है, जो मार्केटिंग डिजिटल मार्केटिंग लोगों को टारगेट कर रही है, तो यहाँ पर हो सकता था जॉब एप्लीकेशन के लिए भी ऐड होता, ठीक है, जॉब जॉब अप्लाई का भी ऑप्शन होता। तो ये कई पर्पस के लिए इस ऐड को यूज करा जाता है। अब मैंने जो चेंज कर लिया तो अब यहाँ पर ये दिखा रहा है कि हितेश अगर आपको कैंडिडेट्स हायर करने हैं तो आप अपनी जॉब को प्रमोट करो, तो ये लिंक्डइन ऐड दिखा रहा है अपना। तो जितनी बार भी मैं इसको चेंज करूंगा, शफल करूंगा, तो यहाँ पर एड्स बदलते रहते हैं। इसको स्पॉटलाइट ऐड कहते हैं। अब ये कैसे क्रिएट होते हैं देखते हैं। पहले हम एडवर्टाइजिंग पे जाते हैं। जैसे हम एडवर्टाइजिंग पे गए तो यहाँ पर हम अपना कोई अकाउंट चूज कर लेते हैं जहाँ से हमें चलाना है। तो यहाँ पर <clears throat> click करा। अब स्पॉटलाइट ऐड चलाने के लिए मैं यहाँ पर एक कैंपेन ग्रुप बना लेता हूँ जहां पर मैं लिखूंगा spotlightads, ठीक है। यहाँ पर मैंने लिख दिया। अब यहाँ पर कैंपेन ग्रुप भी लिख देता हूँ। तो मैंने एक spotlightads के लिए कैंपेन ग्रुप बना दिया। इन फ्यूचर कोई भी स्पॉटलाइट ऐड बनाऊंगा तो उसी कैंपेन ग्रुप में बनाऊंगा। यहाँ पर मैंने क्लिक करा कैंपेन ग्रुप को। अब इस कैंपेन ग्रुप में कोई कैंपेन नहीं है तो यहाँ पर क्लिक करके कैंपेन बनाएंगे। तो सबसे पहले हम कोई भी ऑब्जेक्टिव चूज कर लेंगे जो भी हमको चूज करना है और हमें उसके ऊपर ऐड चलाना है।
तो यहाँ पर पहले आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब हमें ऐड जो चलाना है, क्योंकि स्पॉटलाइट ऐड तो एक फॉर्मेट है, एक तरीका है, बट हमारा पर्पस क्या है उसको करने का। तो मेरा पर्पस मान लीजिए कि मैं मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरी कंपनी के बारे में लोगों को पता लगे या लोग मेरे लिंक पे विजिट करें, ज़्यादा से ज़्यादा मैं एक्सप्लोर करें, तो मैं वेबसाइट विजिट पे क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर स्पॉटलाइट ऐड का ऑप्शन आ रहा है, बट पहले ऊपर का हम आपको समझा देते हैं। अगला स्टेप होता है ऑब्जेक्टिव चूज करने के बाद ऑडियंस टारगेटिंग। ऑडियंस टारगेटिंग कई तरीके से करी जाती है, जैसे कि इस है सेव्ड ऑडियंस। सेव्ड ऑडियंस क्या होती है? वो ऑडियंस होती है दोस्तों, जब हमने प्रीवियसली कभी कैंपेन्स चलाए थे तो हमने वहां पर अपनी ऑडियंस चूज करी थी, सेलेक्ट करी थी। अब वो इतनी मेहनत से हम बनाते हैं, फिर उसके बाद क्या होता है कि अगर वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाए तो उस ऑडियंस को अगर हमने सेव करके रखा होगा तो फ्यूचर नए एड्स में हम उसको यूज कर सकते हैं। बट मैं आपको फ्रेश तरीके से बनाना सिखाऊंगा और सेव करना भी बताऊंगा। और ऑडियंस, लिंक्डइन ऑडियंस क्या होती है दोस्तों, लिंक्डइन ने ना कुछ कैटेगरीज इंडस्ट्रीज के हिसाब से बहुत सारे सेगमेंट बना लिए, जैसे फाइनेंशियल एडवाइजर्स की एक टेम्पलेट बना लिया, आईटी डिसीजन मेकर्स, ठीक है, मार्केटिंग प्रोफेशनल्स, ऐसे करके। मान लो अब मेरा ऐसा कोई कोर्स है जो मैं सिर्फ मार्केटिंग प्रोफेशनल्स को ही सेल करना चाहता हूँ, तो मैं सीधा यहीं टारगेट कर लूंगा ना, इसको ऑडियंस को टारगेट कर लूंगा। मगर हम अभी आपको फ्रेश तरीके से बनाना सिखा रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहले आप अपनी लोकेशन चूज करो, भाई किस लोकेशन में ऐड चलाना है। मान लो मेरे को अपना ऐड इंडिया में चलाना है, मगर इंडिया के अंदर कुछ ऐसी लोकेशन है जहां मैं अपना ऐड नहीं चलाना चाहता, ठीक है। तो मान लो मैंने वो कुछ लोकेशन ऐसे एक्सक्लूड करनी है, तो मैं यहाँ पर गया और यहाँ पर मैं उस लोकेशन को डालता हूँ। मान लो एक दोबारा से डाल के दिखाता हूँ। मान लो मेरे को एक लोकेशन पे ऐड नहीं चलानी, ठीक है, तो फॉर एन एग्जाम्पल हम यहाँ पर डाल देते हैं केरला, ठीक है, तो केरला हमने डाला। अब मेरे को उस एरिया में ऐड नहीं चलानी, ये एक एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। अगर आपका कोई प्रोडक्ट या सर्विस जिस पर्टिकुलर एरिया में आपका ऑडियंस नहीं है, वो लैंग्वेज को नहीं समझता या प्रोडक्ट डिलीवर नहीं हो रहा, तो ऐसे करके आप एक्सक्लूड कर सकते हो। बट अभी के लिए जो मैं ऐड चला रहा हूँ, मैं इंडिया में ऐड चला रहा हूँ, और उसके अंदर मैं ये भी चूज कर सकता हूँ कि मेरे को पर्टिकुलर उस परमानेंटली जो उस लोकेशन में रह रहे हैं उनको दिखाना है, इंडिया में बहुत सारे लोग आते भी हैं, आते जाते भी रहते हैं, उनको भी दिखाना है। तो ये मेरी मर्जी है किसको दिखाना है, आप, आप भी अपने हिसाब से चूज कर सकते हो। ऐसे मल्टीपल सिटी स्टेट्स भी आप अलग से चूज कर सकते हो यहाँ पर, अगर पूरे इंडिया में नहीं दिखाना तो। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप अपना लैंग्वेज चूज कर सकते हो अकॉर्डिंग टू your audience की उस एरिया में कौन सी लैंग्वेज वाली ऑडियंस ज़्यादा है। What is your target audience, ठीक है, यहाँ पर अब हम चूज करेंगे कुछ प्रीवियस कैंपेन के ऑडियंस यहाँ पर शो हो रही है, उसको हम डिलीट कर देते हैं, आपको फ्रेश तरीके से ऑडियंस बनाना सिखाएंगे। अब यहाँ पर दो तरीके की ऑडियंस आ रही है, ऑडियंसेस और ऑडियंस एट्रीब्यूट्स। ऑडियंसेस क्या है? लिस्ट अपलोड, आपके पास कोई ऑफलाइन डाटा बहुत सारा पड़ा है, उसको अपलोड करके उनको ऐड दिखाना है, वो आप कर सकते हो। लुक अलाइक ऑडियंस क्या होती है? जो नीचे रीटारगेटिंग ऑडियंस है, इसका मतलब है कि आपकी कंपनी पेज पे इवेंट आपने कोई करा, कोई लीड्स फॉर्म आए, वीडियो पे व्यूज आए या वेबसाइट पे विजिटर्स आए, तो उस ऑडियंस जो आपकी गैदर हो रही है, जो कुकीज इकट्ठी हो रही है, उन ऑडियंस को अगर आपको रीटारगेट करना है, ऐड दिखाना है, तो आप यहाँ से दिखा सकते हो। ठीक है, अब ये यहाँ पर हम जो लुक अलाइक ऑडियंस है वो क्या है, वो जो आपकी मैच्ड ऑडियंस है, वो ऑडियंस जैसी ऑडियंस और भी लिंक्डइन में जो है उसको भी आपका ऐड देखे, उसको लुक अलाइक ऑडियंस कहते हैं। बट ये हम एड्स आपको अलग से बनाना सिखाएंगे बाद में। अभी हम ऑडियंस एट्रीब्यूट्स पे आते हैं। यहाँ से हम चूज कर सकते हैं कि जो कंपनी, किन कंपनीज के हिसाब से हमें टारगेट करना है, कंपनी कैटेगरी के हिसाब से, कनेक्शंस के हिसाब से, फॉलोअर्स, ग्रोथ इंडस्ट्रीज या कंपनी नाम के हिसाब से, वो हम यहाँ से चूज कर सकते हैं। या मेरे को जो टारगेट करना है एज ग्रुप, पर्टिकुलर एक एज ग्रुप है जिसको टारगेट करना है तो यहाँ से कर सकता हूँ। कोई जेंडर स्पेसिफिक चीज़ है तो उसको यहाँ से कर सकता हूँ। एजुकेशन, फील्ड ऑफ स्टडी, ठीक है, मान लो मैंने यहाँ पर डाला कि भाई जो सेल्स या एडवर्टाइजिंग में है उन लोगों को ही मैं टारगेट करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर टारगेट कर लिया। या फिर मैं टारगेट करना चाहता हूँ एडवर्टाइजिंग, तो एडवर्टाइजिंग से रिलेटेड जो स्टडी कर रहे हैं उनको टारगेट करना चाहता हूँ। या मैं जॉब एक्सपीरियंस से जॉब फंक्शंस लाइक जो बिजनेस डेवलपमेंट में है, ठीक है, या फिर जो सेल्स में है उनको टारगेट करना है। इस तरीके से मैं job function, job title, interest के हिसाब से हर तरीके से टारगेट कर सकता हूँ। मैंने तो आपको डेमो के लिए बता रहा हूँ, बट आप और ज़्यादा अपनी ऑडियंस को टारगेट करने के बाद फोकस रखना, because सही ऑडियंस टारगेट करोगे, स्पेसिफिक ऑडियंस टारगेट करोगे तो कम पैसों में भी अच्छा रिजल्ट लेकर आ सकते हो। यहाँ पर हम करते हैं व्यू समरी, जो ऑडियंस हमने टारगेट करी उसको एक बार देख लो। सेव ऑडियंस, सेव। अब जो इतनी टाइम लगा के जो आप ऑडियंस सेव करोगे, टारगेट करोगे, टारगेट करोगे, मेहनत करोगे, तो इन फ्यूचर मान लो आपका ऐड बहुत अच्छा चल जाता है, तो उस ऑडियंस को बार बार आप कैसे ढूंढोगे, करोगे टारगेट, तो इसके लिए उसको पहले से सेव करके रख लो। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, spotlight ads ऑडियंस, ठीक है, ये मैंने क्रिएट कर लिया। इन फ्यूचर अगर ये ऑडियंस बहुत अच्छा परफॉर्म करती है तो मैं अपने सेव्ड ऑडियंस में से जाके इसको टारगेट कर सकता हूँ, इस ऑडियंस को दोबारा से। अब यहाँ पर हमने ऑडियंस टारगेट कर लिया, हमने सेव कर लिया। अब हमें स्पॉटलाइट एड्स सीखना है, तो स्पॉटलाइट एड्स का फॉर्मेट चूज करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर we set your audience language to all, ये इसलिए ऑल कर दिया कि जिसको भी दिखे उसकी जो भी लैंग्वेज है उसके हिसाब से अपने आप ऑटो ट्रांसलेट कर लेगा लिंक्डइन। और ये जो ऑडियंस नेटवर्क है, ये आपके ऑडियंस, ये जो आपके स्पॉटलाइट ऐड है ऑडियंस नेटवर्क पे शो नहीं होता, ये सिर्फ लिंक्डइन की वेबसाइट और ऐप पे ही शो होगा, because कई सारे ऐसे फॉर्मेट्स हैं जो लिंक्डइन ऑडियंस नेटवर्क पे नहीं दिखते हैं, सिर्फ लिंक्डइन की वेबसाइट और ऐप पे ही दिखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर होता है daily budget, life time budget. Life time budget क्या होता है, मतलब मान लो मेरे को कैंपेन पंद्रह दिन के लिए चलाना है, एक महीने के लिए चलाना है, तो मैंने यहाँ पर लाइफ टाइम बजट डाला। यहाँ पर जो भी मेरा टोटल उन दिनों में मेरे को टोटल जो बजट खर्च करना है वो मैंने यहाँ पर डाल दिया, और यहाँ से मैं अपनी डेट टाइम सेलेक्ट कर लिया, तो उतने दिनों में वो बजट सेलेक्ट हो जाएगा, वो उतने दिन तक ऐड चलेगा, उसके बाद वो बंद हो जाएगा। इसको हम कहते हैं लाइफ टाइम बजट। मगर इनिशियली बिगनर हो, चीज़ों के आइडिया नहीं है, तो डेली बजट ही हमेशा यूज़ करो, बेटर रहेगा आपके लिए। दो हज़ार रुपये डेली बजट डाला। यहाँ पर भी आप अपना डेट टाइम सेलेक्ट कर ही सकते हो। यहाँ पर या रन कॉन्टिन्यूसली का मतलब होता है कि भाई यहाँ पर हमने आज हमारा कैंपेन एक्टिव हुआ, वो स्टार्ट हो जाए, और जब हम चाहे खुद ही मैन्युअली उसको ऑफ कर देंगे, तो हमारे हाथ में हमें सेट करके रखना है, खुद से मैन्युअली मैनेज करना है। अब बिडिंग स्ट्रेटजी की बात करें तो यहाँ पर जब हम स्पॉटलाइट ऐड चला रहे हैं और हम चाह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरी वेबसाइट पे आए और वो और एक्सप्लोर करें, चीज़ों को जाने समझे, तो मैं लैंडिंग पेज क्लिक्स ही रिकमेंडेबल है, because website traffic हमारा ऑब्जेक्टिव है, एड फॉर्मेट हमारा स्पॉटलाइट है, ये हम करेंगे। Impressions delivered as many as possible, तो हमें इंप्रेशन बेस्ड नहीं, हमें लैंडिंग पेज क्लिक पे ही हमें बिडिंग स्ट्रेटजी चूज करनी है। यहाँ पर अगर आप चाहो तो मैनुअल बिडिंग कंट्रोल कर सकते हो, तो आप नाइन्टी फाइव रुपीज़ पर क्लिक देना चाहते हो, या आप मान लो अगर कम करते हो, कई बार ये फॉर्मेट लेता नहीं है कि भाई इससे नीचे नहीं जाएगा, तो आपको उतना पैसा लगाना ही पड़ता है, ठीक है। तो मान लो मैंने यहाँ पर नाइन्टी सिक्स रुपीज़ लगा दिया, तो इसने ले लिया, तो इतने से इतने रुपये पर लैंडिंग पेज क्लिक आएगा आपको, ठीक है। उसके हिसाब से यहाँ पर तो कितने क्लिक आएंगे, क्या कॉस्ट आएगी, सब फॉरकास्ट आ गया। अब यहाँ पर दोस्तों होता क्या है, एक बात का ध्यान रखना, हमेशा कन्वर्जन ट्रैकिंग जरूर लगाना इस, और अलग-अलग तरीके के कन्वर्जन सेटअप कर लेना। आप कैसे इनसाइट टैग लगाना है, कैसे अलग-अलग तरीके के कन्वर्जन सेटअप करना है, वो हमने आपको सिखा रखा है इसी कोर्स में, प्रीवियस वीडियोस में। कन्वर्जन ट्रैकिंग से क्या होता है, कितने लोग आपकी साइट पे आए, उनमें से कितने ने इंक्वायरी भरी, कितने ने कुछ खरीदा, वो सब ट्रैक हो जाता है। तो ये सब आप करिएगा अच्छे से। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब हमने सेटिंग्स कर ली, सेटिंग्स के बाद अब हमें ऐड भी तो बनाना है। अब क्रिएट ऐड का ऑप्शन आएगा, देखो यहाँ पर क्रिएट न्यू ऐड पे क्लिक करा, यहाँ पर ऐड में ऐड बैकग्राउंड इमेज, ठीक है। तो आपको बैकग्राउंड में अगर कोई इमेज ऐड करनी है तो आप चाहो तो कर सकते हो। हम्म, अभी यहाँ ये वाली इमेज कर लेते हैं, ठीक है। तो बैकग्राउंड में ये एक ऐसे इमेज आ रही है हमारे लोगों की, आपको कोई बैकग्राउंड देना है बट ये ज़रूरी नहीं है आपको करना है नहीं करना है। और इसका कम से कम जो पिक्सल्स है 300 बाय 250 पिक्सल्स का साइज चूज करना और ये फॉर्मेट इन्होंने दे रखे हैं। ये मैंने डमी के लिए लगा दिया है बैकग्राउंड इमेज, आपकी मर्जी लगाओ मत लगाओ। ऐड हेडलाइन, ठीक है, यहाँ पर भी मैं डाल देता हूँ डिजिटल मार्केटिंग कोर्सेज, ठीक है। तो ये अभी हमने हेडलाइन डाल दी digital marketing courses. Company name, जो भी आपका पेज आपने चूज कर रखा है वो नाम आ रहा होगा, उसका लोगो ऑटोमेटिकली आ जाएगा क्योंकि आप उस पेज पे ऐड चला रहे हो। ज्वाइन नाउ, ज्वाइन करना है या आप चाहते हो एनरोल नाउ, तो वो आप अपने हिसाब से लिख सकते हो। डेस्टिनेशन यूआरएल, जो भी मान लो हमारे कोर्स का पेज है, ठीक है, वो हम यहाँ पर डेस्टिनेशन यूआरएल दे सकते हैं। यहाँ गए, यहाँ पर अभी तो हम होम पेज ही डाल रहे हैं, अपना लैंडिंग पेज है जहाँ पर भी आप चाहते हो कि जाएं, वो आपके कोर्स खरीदें या कोई बाय करें या कोई लीड आए, वो सब आप डाल सकते हो, ठीक है। ये करने के बाद सेव करो। सेव करने के बाद यहाँ पर आपका ऐड बना, नेक्स्ट करो। नेक्स्ट होने के बाद यहाँ पर पूरा का पूरा ऐड रिव्यू कर सकते हो, चेक कर सकते हो क्या क्या करा है, सब चेक करने के बाद लॉन्च कैंपेन करो। लॉन्च कैंपेन करने के बाद यहाँ पर डायरेक्ट ये आपको लेके जाएगा आपके डैशबोर्ड में। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने स्पॉटलाइट ऐड कैंपेन ग्रुप बनाया था। इधर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमने एक कैंपेन बनाया था वेबसाइट विजिट का, स्पॉटलाइट ऐड फॉर्मेट यूज करके, और यहाँ पर ये हमारा ऐड आ गया। कोई भी हमारा अब ऐड देखेगा, ठीक है, अभी रिव्यू में है, जैसे एक्टिव हो जाएगा तो यहाँ पर सब चलना स्टार्ट हो जाएगा, यहाँ पर फिगर्स वगैरह आने शुरू हो जाएंगे। उम्मीद करता हूँ अच्छे समझ में आया होगा। Thank you.
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में बताइए, अपनी क्यूरीज भी आप लिख सकते हैं, उसके ऊपर भी हम वीडियोस या कोर्सेज लेकर आएंगे। दोस्तों अगर आप Digital Marketing Services या डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग हमसे लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas dot com पर जा सकते हैं या हमारे दिए हुए नंबरों पर कॉल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में कुछ यूजफुल प्रोडक्ट सर्विसेज के लिंक दिए हैं, आप उनको भी यूज कर सकते हैं। तो चलते हैं और सीखते हैं।